नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आई स्प्रेप एकेडमी की YouTube प्लेटफरम पर आज की जो ये क्लास है इस क्लास के अंतरगत जुलाई महीने के कंप्लीट करेंट अफेर को हम डिसकस करने जा रहे हैं जुलाई महीने में जो घटने वाली घटना हैं उन पर आधारित ये करेंट अफेर हैं इसके अंतरगत 135 से उपर प्रशनों को हम देखेंगे कम समय में देख लेंगे डेली 30 में हम इन प्रशनों को डिसकस करते हैं डेली 30 क्लास अगर आप देखते हैं रोज 8 बजे तो उसमें एक GS का टॉपिक और एक करेंट अफेर का सेशन होता है जिसमें द करेंडे आपका गाइड आपका दोस्त चली सुरू करते हैं इस सेशन को और लेते हैं पहला प्रशन किस ACI देश ने कुरोना वाइरस के प्रसार के बीच सभी बन्यजीयों के आयात पर प्रतिबंद लगा दिया और ऐसा करने वाला जो देश है वो देश कौन सा है यह देश से वियतनाम के जो प्रधानमंत्री है उनका नाम है गुएन जुआन फोक आपसे पूछा जा सकता है ठीक है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अगला जो प्रशन है किस भारती राजिया के इंसासित प्रदेश द्वारा 2021 में खेलो इंडिया यूद गेम्स के चौथे संस्क् अगला जो प्रशन है हाली में किस देश ने अपने मित्र देशों को ड्रोन निर्यात के लिए मानको में धील दी है तो मानको में जो धील देने वाला ये देश है ये यूनाइटेड श्टेट आप अमेरिका संयुक्त राज अमरिका है लेकिन जो ये धील दी गई है ये 800 कि गंटे से नीचे उडान भरने वाले ट्रोन के निर्यात पर दी गई है इससे ज़्यादा जो इस्पीड वाले हैं उन पर नहीं दी गई है नेक्ट कुश्चन राफेल जेट लडाको बिवान की खरीद भारत ने किस देश से की है बहुत इमोर्टन प्रशन है अभी 27 जुला बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टन प्रशन है विस्टु का सबसे बड़ा गैर धुर्विय ग्लेसियर कौन सा है नोट का लिजे ये प्रशन इतना ज़्यादा इम्पॉर्टन है और ऐसा प्रशन आयोग जब पूछता है तो उसको गलत करा देता है कई बार उसके आंसर स कर रहा हूं यह द्यान रखिएगा अगर आपसे यह लंबाई पूछी जाएगी तो लंबाई के क्रम में मैं आपको बता रहा हूं कि सबसे जो लंबा है वो फैंचे को है फैंचे को 77 किलो मीटर लंबा है और यह इस्थित कहा है कहा पर इस्थित है तजाकिस्तान में 70 Kilometer लंबा और ये वाला सियाजी इस्तित है भारत में तो इस प्रश्ण का उत्तर सही ए हो जाएगा अगला जो प्रश्ण है भारत के किस संस्थान ने बित्तिय श्तिरता रिपोर्ट जारी किए है बित्तिय श्तिरता रिपोर्ट जो जारी कि जाती है वो भारती रिजर्ब बैंक जारी करता है B option इसका विल्कुल correct है किगाली समझोते पर हस्ताचर कब किये गये थे किगाली समझोता जो है वो Montreal प्रोटोकाल में संसोधन से सम्मदित समझोता है और इस पर हस्ताचर 2016 में किये गये थे 15 October को 15 October 2016 को यह स्ताचर किये गये थे D option इसका correct हो जाएगा Next question वह राजे जिसके राज़ पच्छी को अंतर राष्टिये प्रकिर्ति समनच्छन संग रेड लिस्ट में गंबीर रूप से लुप्ट प्राय प्रजाती हों के तहत सूची बद कर चुका है है ना IUCN की लिस्ट में इसको सूची बद किया गया है और वो पक्षी का नाम अगर आप जानते हैं तो आप बता सकते हैं कि वो कहां का राज़ पच्छी है बंगाल फ्लोरिकन ग्रेट इंडियन वस्टर्ड ग्रेट इंडियन जो वस्टर्ड है ये रास्थान का राज़ पच्छी है इसके साथ में ACI हाथी इन सबको सामिल किया गया है IUCN में और ये किसका राज़ की पच्छी है रास्थान का तो इसका सही उत्तर भी हो जाएगा केंद्रिय प्रते चकर बोर्ड द्वारा राश्थी आयकर दिवस का आयोजन किस तिति को किया जाता है ये किया जाता है 24 जुलाइ को 24 जुलाइ 1860 को सर जेम्स बिलसन उनके द्वारा भारत में पहली बार आयकर पनाली की सुरुवाद की गई थी विसी करवर से ही किया जाता है अगला जो प्रशन है वह देश जिसके द्वारा हाली में भोजन आपूर्थी सुनिश्चत करने के लिए खा दिख रहे हैं पुरुसकार अस्थापित किया गया है Food Planet Award अस्थापित किया गया और ये Award अस्थापित करने वाला देश है Sweden और Sweden ने ऐसा किया है एक मिलियन अमरीकी डालर का ये पुरुसकार अस्थापित किया गया है Next question, अनासिस सेकेंड उपग्रे का प्रचेपण किस देश के द्वारा किया गया अनासिस सेकेंड जो है ये प्रचेपित किया गया है डच्छिन कूरिया के द्वारा से लगातार इसके संघर्ष चल रहे हैं संघर्ष ऐसे नहीं चल रहे है को यूद नहीं होता रहता है लेकिन अपनी सेप्टी के लिए उसने ऐसा किया है और इसका ये सैन इस अंचार उपकर है और अइसा करने वाला ये तेश जो है ये विश्चु का दस्वा देश बन ग स्वामी को जो की 60 वर्षिये हैं सिंगापुर में ये सम्मान दिया गया है और अग्रिम पक्ति में सेवा करने के लिए सम्मानित किया गया है 2003 में SARS से निपटने के लिए इनकी जो experience थे इनके जो अनुवों थे इसको इन्हों ने आपर परिद किया इसी कारण से ये पुरुसकारिम को दिया जा रहा है किस भारती वैक्सीन निर्माता द्वारा Oxford University AstraZeneca द्वारा विक्सित COVID-19 वैक्सीन कैंडिडेट का परिछन सुरू किया गया और ये जो भारती वैक्सीन निर्माता है Serum Institute of India उसी के द्वारा ये किया जा रहा है अगला जो प्रशन है वह चीनी अंत्रिच मिसन जिसके तहत मंगल ग्रह की सखन जाज करने वाला जो ये चीनी अंत्रिच मिसन है मासक मिसन उन कड़ों को फिल्टर करता है जिनका आकार होता है 300 नैनो मीटर से काम बस इतना जानिएगा बाकी N95 मास के बारे में आप खुड जानते हैं किसके कारव करोना के कारव प्रवासी रोजगार एप किसके दौरा लांच किया गया प्रवासी रोजगार एप इस लिए है कि जो भी प्रवासी छोड़कर दिली मुंबई या बड़े सहरों से चोटे अब्यास पासेक्स किया, पासेक्स ये अब्यास किसके द्वा साथ में भारती सेना ने किया है, तो भारत और सहीत राज अमरीका की नव सेना में ये हुआ है, भारत और सहीत राज अमरीका की नव सेना में, नव सेना के बीच में ये अब्यास किया गया है, तो ये ध्यान दख में स्विम सहोकों को मजबूत करने के लिए Unisip के साथ बागिदारी करके इसको सुरू किया है B-option इसका बिल्कुल correct हो जाएगा किसके साथ किया है यूनी सेथ के साथ में बागिदारी करके इसको सुरू किया गया है तो यह जिसे अब यहां पर UNICEF के बारे में, मैं यहां पर इसलिए नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि यह class बहुत लंबी हो जाएगी, daily 30 अगर आप देखते हैं, तो वहां पर यह detail में चर्चा की जाती है, अगला प्रशन है, मुखिमंत्री, घरगर, रासन, योजना, प्रारम करने वाला राजी क आजाएगा, हाली में, जान लुईस का निधन हुआ, वो किस देश के नागरिक, अधिकार, आंदोलन से जुड़े थे, तो इन पर एक प्रशन और आपको मिल सकता है, अगले साथ, अगस्त के महिने के करेंट अफेर में, और यह अमेरिका से जुड़े हुए थे, सायुत र आजमेरिका के प्रत्मिदी सभा में, उन्होंने प्रवेश किया था, लंबे समय तक सदसी रहे थे, तो C आप्शन इसका करेंट है, अगला जो प्रशन है, फार्म 26AS, जिसे हाली में समाचारों में देखा गया है, समाचारों में चर्चा में रहा है, कि संगटन से संबंदि दस्ताबेज है, तो फार्म 26AS जो है, इसका जो संबंद है केंद्रिय प्रतेच कर बोर्ड से है, केंद्रिय प्रतेच कर बोर्ड, ध्यान रखेगा, D आप्शन इसका विलकुल करेक्ट है, नेश्ट कुश्चन, वैग्यानिकों दोरा हाली में कुच्ची तटपर किस प्रज कलोना, सिंटा, और टैलीना, इन तीनों में की गई है, D आप्शन इसका विलकुल करेक्ट है, ना, और ये खोज इंटिग्रिटी और समुद्री छेत्र प्रवंजन प्रियुजना के तहत, फ्लोरोसेंट, नीले और हरे माइक्रो प्रोस्टिब फाइबर कड़ों के और संद महासागर में की गई है, ये बाधिनों मस, रक्ससा जो है, ये है क्या, तिर्चटा है, और इसकी खोज कहां पे की गई है, हिंद महासागर में की गई है, नेश्ट कोश्चन, अगला जो प्रशन है, दूरसंचार, निप्टान और अपीलिये नियाधिकरण, टीडी सैट जो ये चर्चा में आये हैं, और ये है सिव कीर्थ सिंग, कौन है, सिव कीर्थ सिंग, सुप्रीम कोट में ये पहले ज़स्ट थे, और ये इसमें टीडी सैट के अध्याच है, इसका विल्कुल करेक्ट है, भारत के राश्टपती रामनात कोविंद के निजी सच्चु के इंटेली मास्ट क्या है, इंटेली मास्ट अगर आपसे पूछा जाए, तो ये सौर आधारित कृतिम सोचालित, डिस्पेंसिंग यूनिट्स है, थर्मल स्केनर है, ये ध्यान रखिएगा, ऐसे प्रश्ण खोब पूछे जाते हैं, ठीक है, और C-S-I-R, C-S-I-R, और C-M- E-R-E, कैमेरी जिसको बोलते हैं, इन्होंने मिलकर इसको डेबलप किया है, 360 डिगरी कार्फ फ्लसर और टचलेस्ट विक्सित इसमें किया गया है, और ये सरीर के तापमान की ये पहचान कर सकता है, और 40-50 वाट की विजलिया पूर्ती के तहत ये काम करता है, बाकी कुछ बस ध्यान रिखिये का है क्या, हाली में चर्चा में आया, चट्टो ग्राम बंदरगा किस देश में इस्तित है, चट्टो ग्राम जो बंदरगा है, वो इस्तित है, बांगला देश में, सी आफसन इसका बिल्कुल करेक्ट है, बांगला देश में इस्तित है, और कोलकाता प भारत के हितिये हुए हैं और यह इस्थित है तमिल्लाडु में बी आपसन इसका बिलकुल करेक्ट है जो कोडिया कराई वनिजिव समच्छन भ्यारन है यह हेरुणों के पुनरवास का यहां पर काम सुरू किया गया है इसलिए चर्चा में आया है और यह इस्थित कहां है यह भारतिये संभिधान संसोधन जिसके तहर दल विरोधी कानूं 1985 को पारिद किया गया था यह तो ट्रेडिशनल प्रश्ण है लेकिन राज्थान राजी सरकार के राजनितिक संकट के दौरान अभी चर्चा में आया था इसलिए प्रश्ण बनाया गया है और यह था बावनव आप पढ़ते हैं उसके समू के एक अध्यक्ष भी होते हैं तो अभी तक इसके जो अध्यक्ष थे वो कौन थे एनराम थे एनराम की जगा माली पार्थ सास्त्री को इसमें न्यूट किया गया है बी आप्सन इसका बिल्कुल करेक्ट है बर्तमान में यूरोपीय आयोग का अध्यक्ष कोन है बर्तमान समय में यूरोपीय आयोग का अध्यक्ष को चर्चा में आया है भारत और यूरोपीय संग के बीच में 15 मीं सिखर बैठक आभासी मोड में अभी आयोजित की गया थी और बर्तमान समय में यूरोपीय आयोग के जो अध्यक्ष है वो और्सिला व करेक्ट है और 1930 के उपरांत प्रतेक चार साल के अंतराल पर यह आयुजित किया जाता है अभी भी आयुजित किया जाता है और बरतमान समय में राश्टिय फुटबाल टीम जो फ्रांस की है वो फीफा विस्टुकप 2018 टूर्णामेंट जीतने वाली टीम है अब 22 में इसको आय वाचल प्रदेश की सीमा से और यह भूटान में इस्थित है नेश्ट कुश्चन वास्तील दिवस समारो किस देश में मनाया जाता है फ्रांस अपने राश्टिय दिवस को वास्तील दिवस मनला का एक राश्टिय दिवस के तौर पर ही मनाया जाता है और 14 जुलाई को मनात कौन सा देश मनाता है, फ्रांस मनाता है, तो D option इसका correct हो जाएगा, अगला जो प्रशन है, हाली में किस राजी सरकार ने गुमसुदा बच्चों का पता लगाने के लिए operation मुसकान सुरू किया, तो यह जो operation है, यह आंदरप्रदेश सरकार ने सुरू किया है, C option इसका बिल्क नमक रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई, यह जो रिपोर्ट है, यह संयुत राष्ट ने हाली में FAO, UNICEF, IFAD और WFP इनके साथ मिलके संयुक्त रूप से जारी किये लेकिन यहाँ पर एक option आपको टिक करना है तो संयुक्त राष्ट संग हो जाएगा वैसे इसमें FAO, UNICEF और IFD और WFP इसके साथ में और कौन से? UNICEF और FAO, यह सब सामिल है लेकिन स्युक्त राष्ट संग आप इसमें टिक कर देंगे अगला जो प्रश्ट है, निम्डिकित में से किस राज्य सरकार द्वारा ग्राम सभा को अस्थानी अस्तर पर सराबंदी की सक्तियां प्रदान करने का निड़े लिया गया है important question है, ऐसा सराबंदी जब भी हुई जिसे बिहार में हुई थी तो प्रश्ट बुच्छा गया था तो यह हर्याणा भी आपसन इसका बिल्कुल करेक्ट है, ग्राम सभा को दे दिया गया है सराबंदी का क्या सक्तियां दे दे गया है, सक्ति प्रदान कर दीगे कि आप इसको करवा सकते है नासाद्वार मंगल मिसन 2020 के लिए विख्षित भुट हेलिकाप्टर का नाम क्या है, यह जो लिए हेलिकाप्टर विख्षित किया गया है अगला जो प्रशन है, पर्थम भारती बंदरगा जिसेminister啊,uff के रूप में विक्सित किया गया ये प्रशन आप से पूछा जायेगा, तो ये कुच्छी बंदरगा इसका सही उत्तर हो जायेगा और कुच्छी कहाँ पे हैं, कुच्छी है केरल में, कुच्छी कहाँ पर है, केर इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा वक हादि पदार्थ जिसकी वास्तिविक समय निगरानी है तो पैडी वाच नामक मोबाई अप्लिकेशन गूगल द्वारा पिक्सित किया गया है नाम पैडी वाच है तो जाहिर सी बात है यह चावल के लिए होगा ए अप्सन इसका बिल मत्रले द्वारा जारी प्रज्यता दिसांदर देश किस से संमंदित है प्रज्यता जब भी आपसे पूछा जाएगा तो डिग्टल सिच्छा या आनलाइन सिच्छा जो भी उसमें दिया इस समय उत्राखंट को कौन सी हम है, आपको पता है, ज़रा सोचिएगा, कॉमेंट कर दीजिएगा, देख लीजिएगा, तो यह C आप्शन इसका करेक्ट है, विस्सु इवा कावसल दिवस कब मनाया जाता है, विस्सु इवा कावसल दिवस 15 जुलाई को मनाया जाता है, इस इस बार की जो थीम है, इसकिल फार ए, रिजिलेंट यूद, तो इसकिल, इसकिल्स फार ए, रिजिलेंट यूद, यह इस बार की थीम है, यह आप सन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, पंदरा जुलाई, नेक्ट कुश्चन, आवस्यक बस दो अधनियम में, परतमान मे कितनी बस्तों सामिल हैं, आवस्यक बस्तों अधनियम, आवस्यक बस्तों अधनियम में, कितनी बस्तों सामिल हैं, यह पुछा सारा है, कितनी बस्तों सामिल हैं, आवस्यक बस्तों अधनियम में, इसमें कुल, जो, कुछ जो उत्पाद है, और बस्तों की डिलिबरी, उनकी स चुनिश्चित हो सके, इस कारण से इसमें सामिल किया गया है, आप रोधिबादित नहों नी पाया, तो उर्वरक है, दवाएं है, खाद तेल है, पैट्रोलियम है, पैट्रोलियम मुत्पाद है, और इसके तहट अभी जो बरतमान में सामिल जो बस्त हुए है, उनकी संख्या जाएगा, नो, भारती रेलवे ने किस वर्ष तक सुध्य सुन्य कारवन उतसर्जन, सुध्य सुन्य कारवन उतसर्जन, नेट जीरो कारवन इमिशन, इसका लच जो टार्गेट रखा है, वो किस वर्ष तक रखा है, तो 2003, most important question, 2030 तक ये लच इसको हासल करना है, भारती रे परियुजना के लिए, फंडिंग में बिलम के बाद, चाबहार, जाहेदान, रेल परियुजना के निर्मार में, किस देश को, जो की पहले हिस्सा था, उस निर्मार से किस देश को अलग कर दिया गया है, तो परियुजना में फंडिंग में बिलम हो रहा था, ये कहकर, इरा सरकार ने भारत को इससे अलग कर दिया है अनम भारत अब इसमें नहीं रहेगा भारत को इससे अलग कर दिया गया इरान अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सीमा पाकिस्तान की सीमा पर इरान और अफगानिस्तान की साथ ब्यापार के विकास में भारत की जो प्रतिबद्दता थी उसी के ने खिस्से के रूप में ये भारत इसमें पार्टिशिपेशन कर रहा था चावार पोर्ट जाहदान रेन लाइन जो परियोजना है तो अब इसको भ इसरायल नौरा बिकसित सबसे नवी नच्छा प्रद्युकी में से एक है और ये लक्षी को पहचानने ट्रैक करने और तीन किलोग्राम वजन तक ले जाने में सक्षम है कहां से किया जा रहा है इसरायल से सी आपसन इसका विकुल करेक्ट है पहली बार भारती रेलवे ने अंदरप्रदेश से विसेश पार्सल ट्रेनों में सूखी मिर्च देश किसी देश में पहुचाई है और वो किस देश में पहुचाई है ये पहुचाई है बार भारती रेलवे के द्वारा कई है कहां पर गई है बांगला देश में गई है सी आपसन इसका विकुल करेक्ट उष्छ कडवंदिए तूफान का नाम क्या है? जिसने न्यूजर्सी में भारी वारीश़ की बाल और भुवस्क्लन जैसे इस्थितियां पैदा कर दी और इसका नाम है फेatore. ठीक है? ये कैसा है? उष्ट कडवंदिए तूफान है. तो भी आपसन इसका विल्कुल करेक्ट हो जाएगा महाकाब ये रामायर का संस्कृत से नेपाली भासा में अनुबात किस ने किया था अभी भगवान राम परचर्चा हो रही थी मतलब ये कि वो नेपाली थे क्या थे इस तरीकी की बाते चल रही थी तो ये प्रश्ण इंपॉर्टेंट हो जाता है और ये किया था भानुभक्त ने वहां के ये मतलब ये जो लेखक हैं आचारी है भानुभक्त तो अभी उनकी जैनतिक आयोजन सिक्किम के द्वारा किया गया था संस्क्रित भासा से नेपाली भासा में इन्होंने रामायड जो महा कावि रामायड है उसका अनुबाद किया था तो ये भानुभक्त है आचार्य भानुभक्त भी आपसन इसका करेक्ट है इंडिया साइकल्स फार चेंज चैलेंज किस केंद्रिय मंत्राले की एक पहल है आवास और सहरी मामलों के मंत्राले ने स्मार्ट सिटी मिसन के तहट किंद्री आवास और सहरी मामलों की मंत्राले के द्वारा ये पहल की गई है इंडिया साइकल स्पार चेंज चाइलेंज ठीक है तो ए आपसन इसका बिल्कुल करेक्ट है परतवान समय में अंतरवाष्टी अस्तर पर कोईले के वहंडार के मामले म बिस अस्तर पर भारत का अस्थान जो है पाचवा है बी आपसन इसका करेक्ट है जल्दी ही हम अन्य आकणों को डिसकस करेंगे एक वीडियो में वह आपको मिल जाएगा एक्जाम के पहले ये रिवीजन करने वाली चीज़े होती है तो कोई भी एक्जाम जवाब देने जा से कवर करते हैं जो एक्जाम की दिश्टी से बहुत इंपॉर्टेंट होती है अगला जो प्रशन है अंतराष्टी नागरिक उद्देन संगठन का मुख्याले कहां पर इस्तित है अंतराष्टी नागरिक उद्देन संगठन इसका जो मुख्याले है वो मांट्रियल में इस तराष्टी नियागरिक उद्देल संगठन के समझ पाकिस्तान दोरा हवाई छेत के उप्योग से इनकार के मामले को उठाये गया है तो इसी कार्ण से ये चर्चा में आया है जो अप्लिकेशन प्रारस किया गया है वो कौन सा मोबाईल अप्लिकेशन है और इस mobile application का नाम है Air Seva, C option इसका correct है, Air Seva नाम है, next question, 2020 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साज़ेदार कौन सा देश बना, सबसे बड़ा जो व्यापारिक साज़ेदार है, भारत का वो संयुक राज्य अमरिका है, अभी चीन के साथ में जो व्यापार है, वो घट रहा ह है लगातार हम चाइना की जो चीज़े उनको प्रतिबंदित करने की कुसिस कर रहे हैं, तो अमरिका के साथ वैसे भी अच्छा व्यापार रहता है, तो व्यापारिक साज़ेदार सबसे बड़ा कौन है, सैयुक राज अमेरिका, व्यापार घाटा हमारा चाइना के साथ उजना कि उसने अभी घुशना की है और ऐसा करने वाला अभी वैसे अमरिका है भारत है योई ससार है यूरूपिया अंत्री चिजनसी है इसने सब किया है चीन भी है है ना चीन भी लांच करने की तयारी भी है और यह अरब देश से सहीं तरब अमिरात जो ऐसा करने जा रहा ह अगला जो प्रश्ण है किस केंद्रिय मंत्राले ने Artificial Intelligence AI आधारित असीम पोर्टल लांच किया जो असीम पोर्टल है यह मतलब Artificial Intelligence पर आधारित है नियोकताओं को कुसल करमचारियों की उपलगतता का मुल्यांकन करने के लिए उनकी भरती प्रक्रिया के लिए एक digital platform यह उप आपमान लगाया कि अगले पांच वर्सों में आवसत वैस्विक्त आपमान में 1.5 डिटी सीयस की बृद्धी होगी आयसा करने वाला जो संस्थान है वो विश्व मौसम संगठन है विश्व मौसम संगठन इसकी अस्थापना कप की गई थी कॉमेंट करके बताईएगा जो लोग कमेंट नहीं करना चाहते हैं वो खुद देख लेंगे इसकी अस्थापना कप की गई थी और इसका मुख्याले कहा है इसको देख लीजिएगा अगला जो प्रशन है 15 जुलाई को हुए भारत और यूरूप है देखे मैं बता सकता हूं लेकिन मैं इसलिए नहीं बता लेंगे इस कारव से मैं यह सब नहीं बताता हूं आपके लिए कुछ काम छोड़ देता हूं तो यह चीज़ें आप ऐसा मत लिया कीजिए कि अरे खुद नहीं बता सकते थे और हम लोगों को बता दिया बताने को तो मैं बता सकता हूं इसका मुख्याले जिनोवा में है ते आभासी सिखर सम्मेलन का जो आयोजन हुआ था उसका प्रतनिज़तो भारत की तरफ से किस ने किया था तो इसका प्रतनिज़तो भारत की तरफ से जो हमारे प्रधान मंतरी नरेंदर मोती जी है उन्हों ने किया था से आपसन इसका पिलकुल करेक्ट है संयुक्त राष्ट मानुवादिकार परिसत UNHRC में किस ACI देस ने 2021 से 23 के दौरान एक और कारिकाल की लिए चुनाव लड़ने की गोशना की है और ये गोशना करने वाला देस भारत नहीं है ये गोशना करने वाला देस पाकिस्तान है नेक्ट किस्टशों फ़िए के लिए एक ऐख सिंसे का विल्कुल किरेक्ट और ये जो आयोब होगा इसमें एक सेवानिविर्थ उच्छ नयाले के नयाधीस, दो सेवानिविर्थ जिला नयाले के नयाधीस, और एक सेवानिविर्थ बन विभाग के अधिकारी, और इसके साथ में एक सेवानिविर्थ कलेक्टर को सामिल किया जाएगा, ति कलेक्टर इसमें एक रहेंगे, और गलत विक सब्सक्राइब नाम से ही पता है राजपच्छे अगर आ गया तो यह स्री लंका भी हो जाएगा ठीके ना और मतला राजपच्छे अंतराष्टी हवाई अड़ा जो है वो कुलंबो से 241 किलोमेटर दूर है कम हवाई उडान होने के कारण दुनिया का सबसे खाली हवाई अड व्याजदर वाला चीनी रिड लेकर यह बनाया गया था चीन जब भी आपको कुछ देगा तो उसका बुकतान कुछ ऐसा करना पड़ता है तो उनकी जो चीज है उसकी क्वालिटी सही नहीं होती और दूसरा वो जो भी काम करते हैं उसके व्याजदर यह सब भी उच्छ कर लेते हैं अब रेड में डूब डूब गया है इसी करना से चर्चा में आया है यह हवाईयठ dabei का खर्चा वैसे भी नहीं कल पा रहा और उच्छ भ्याजदर रहे हैं इसकी कारां सब्सक्राऌ 3 कि और दिकते हैं पूर तिकत gamma 2 ऑर दिक्कते हैं bloods ऑ、 पर नजर रखने के लिए वेब और मोबाइल आधारी समाधान है लेकिन ये राष्टी अस्तर पर नहीं है सरकारी जमीन पर ये नजर रखेगा और कहां पर रखेगा और पूरीशा में बुल्यूस जो है ये भुनेस्वर लैंड यूज इंटिलिजेंस सिस्टम के कारण इसका लिए सीमा चहत्र में जो भी इंफरेश्टेक्ट्ट्र डिवलम्मेंट होता है और स्टाफ का जो प्रबंधन है और ये सारा काम ये करता है अंतराष्टी सीमा से लगने वाले जो राज हैं क्या आर्थिक सामाजी विकास में बदान देता है यूदिकाल में यह सरकार द्वारा सोपे गए जो और निकारी है उसको भी करता है और इसकी जो अस्थापना हुई थी यह साथ मई 1960 को की गई थी बी ऑप्शन इसका पिल्कुल करेक्ट है ठीक है और इसका मुख्याले कहा है नई दिल्ली में राज जी को इस टाइटम की लिए अनपुल बनाने के लिए किस राज सरकार ने स्टाइटम नी ट्वेंटी ट्वेंटीटी को शुखृति परदान की है राज जिह है उत्तर प्देस और इसमें माना जा रहा है कि अब चीज़ा है असान हो जाएंगी है अगला जो प्रशन है स इस देश के अंत्रिश एजनसी के द्वारा लांच किया गया है तो AP Star 6D जो है यह सिचान से लांच किया गया चाइना का यह संचार उपग्रे है क्या है यह संचार उपग्रे है यह ध्यान रखेगा किसका है चीन का सी आप्शन इसका प्लिकुल करेक्ट है अगला प्रस्ण व बाह अंत्रिस स्यों कारिकरम के तहत प्रच्छेपित किया जाएगा तो यह जो AMAZONिया मश्ट है अमेजन के जंगल का सबसे एरिया ज्यादा किस देश में पाया जाता है व्राजील में पाया जाता है तो यह व्राजील का उपग्रह है इस रों के द्वारा इसको भीज़ा गजूर जो सबने भगवान बुद्ध का और जो मंगुरियाई गजूर है यह पांडुली पी है इसका सब्बंद किससे है पांडुली पी से यह आफजन इसका विल्कुल करेक्ट है अगला जो प्रशन है वह देश जहां हाल ही में राष्टिये जो हमारा भारती राष्टिये चैनल है भारती समचार चैनल है उसके प्रसारों को रोका गया चीन में तो आप पहले यह पेच्छना करिए कि वहाँ चलता रहा होगा तो चीन तो ऐसे निकाल देजिए पकिस्तान में भी चलता होगा मुझे सही से पता नहीं है कि यह क्या होगा हमें सुचूशन है लेकिन जातर यह बैनिंग क्या होगा लेकिन अभी बत्तिमीज हुआ हाल में हाल में बत्तिमीज हुआ नेपाल चैना के प्रभाव में आकर तो उसने रोक दिया था C option इसका प् कुल करेक्ट है COVID-19 संबंदित आवस्तिक दवाओं और मेडिकल असिस्टेंट टीम्स खादिपदार्थ इन सबको भेजा गया था वाइक लेबल एकिएम के संबंद में जो कथन सत्य है वो आपको बताना है वाइक लेवल एकिम गयर french के स्वामित्य में शुरू किया आते हैं और गयररेद्वां से पिसमें सब्कोर संस्खे करेक्ट है ना दोनों की दोनों बाते इसमें सही है कोलने के लिए भार्तिभर य पहली अधिकृत कंपणी वनी थी इन्डी कैस के नाम से इसने Councillor कहां बहुत अरवल सुबंशिरी चलविद्दुत मॊंट करेक्ट एक सुबंसरी नदी के नाम से भी जाना जाता है और मिनांचल फ्रते हमा beginnen छी फ्रती में से पत्रेस नाम से निकलती है मार्कन डेस्वर। मंदिर के संबन्द में कौन सा कथन असात्य है। मार्कन डेस्वर जो मंदिर है, ये 24 मंदिरों की स्रिंखला में से एक है, बिल्कुल सही है, वेन गंगा नदी के किनारे मरकंडा गाहों में इस्थित है, इसे बिदर्व का खजुराव कहा जाता है, अगला जो है ये राजस्थान में इस्थित है, थोड़ा सा अगर विस्थिताओं पर ध्यान देंगे, तो 2020 के संखरण में कौन सा अस्थान प्रात किया है, जो ग्रेटी सुचकांग है, G-R-I-T-I, ठीक है न, इसमें दुनिया भर के अचल संपत्य बाजार में पारदर्शिता के मामले में एक ये सुचकांग होता है, और विदेसी बाजारों में निवेस और संचालन करने वाली अ सारजनी कुपकर्म जो कारप्रेट सामाजिक उत्तरदाईत यूजना के तहत रेलवे को ओवर हैट ट्रैक्शन सिस्टम से जोड़ेगा, कौन सा सारजनी कुपकर्म है, रेलवे के साथ ऐसा कारी हो रहा है, ये है भेल इंडिया, ये आपसन इसका विल्कुल करेक्ट है, भा हो जी गई है उत्राखंड में, डी आपसन इसका विल्कुल सही हो जाएगा, और हिमालेयन बटरफ्लाई का ये नया मापक जो है, गोल्डेन वर्डविंग है, जिसके अमसार उत्राखंड के पिथारागर के जिले के दीदी हाट कस्मे में, एक सो चौरानवे मिल्यमीटर ल नहीं है, एसीया में सबसे बड़ी सिंगल लाइट्स और उर्जा प्रियोजना कौन सी है, इसका उत्राटन किया गया था, प्रदानमंत्री मोधी के द्वारा, वीडियो कान्फरेंसिंग के जरिये 10 जुलाई को, डेट वीज की इंपॉर्टेंट हो सकती है, कि 10 जुलाई को इसका उत्राटन किया गया था, और ये है रिवा अल्टरा सोलर पावर प्रजेक्ट, हैना, एसीया में सबसे लंबी सिंगल लाइट्स और पुर्जा प्रियोजना है, हाली में भारती दुतावास द्वारा स्री सब्तमी गुर्कुल संस्कृत विद्याले का वर्चुली उत गाटन किया गया, कहां पर किया गया है, ये गाटन नेपाल में किया गया है, है ना, इसका नाम है सिरी सब्तमी गुर्कुल संस्कृत विद्याले, और ये नेपाल में इस्तित है, काटमांडो में, भारती दुतावास द्वारा पारवोट ग्राम विकास समीती और संस्कृत पिद्धाले की स्कूल प्रबंदन सहजेती ने इसमें भाग लिया और यह आई वाजन मारके दुटाबास के दोरा किया गया अगला जो प्रशन है नेकर सम्मान यूजना किस देश में सुरू की गई नेकर जो सम्मान यूजना है नेकर का अर्थ होता है बुनकर नेकर का अर् अगला जो प्रश्ट है उसका पहला इस्टेटमेंट है कि जून 2020 के महीने में हर्याणा देश में देश के सभी राज्यों में सबसे अधिक विरुजगारी दर रखने वाला राज्य था, सबसे जादा विरुजगारी दर हर्याणा में थी, यह बिल्कुल सही स्टेटमेंट है और हाली में हर्याणा काइबनेट एक प्रस्ताओं को मंजूरी दी है जिसके दाहर दीजी छेत्र में 50,000 रुपी से कम बेतन वाली 75 फीजदी नोपनिया अस्थानी लोगों के लिया रचिक लिए ये भी बिल्कुल सही है अब जो दिल्ली के आसपास दिल्ली में रहने वाले लोगों और उसके आसपास में काम करते हैं इंस्यार में काम करते हैं यूपी के हैं तो अगर इंस्यार को हर्याना का है तो वहाँ पर पाहले लेवल से सार्टिपिकेट मांगा जाएगा कि भाई आप सार्टिपिकेट लाओ ऐसे तो आपको नौकरी नहीं मिलेगी तो इसका सही उतर्सी हो जाएगा दोलों के दोलों स्टेटमेंट सही है अगला प्रशन उजला योजना के तहर प्रतेग गर में LPG connection उपलब्द कराने वाला पहला राज जी कौन सा बना है बहुत ही important प्रशन है और सौ फिस्दी ये लग्ष हासिर करने वाला जो राज है वो है हिमाचल प्रदेश हिमाचल ग्रहनी योजना मई 2018 से संचालित कर रहा था और उसी के तहर तब ये पूरा सिचुरेट हो चुका है कहने का मतलब ये है कि सबकों बिल चुका है connection next question देहिं पठकाई वनिजी अभ्यारन किस राज में इस्थित है देहिं पठकाई वनिजी अभ्यारन असम में इस्थित है कहां पर इस्थित है असम में इसका विल्कुल correct है असम का दिप्रूगण और तिनसुकिया जो जिला है वहां पर इस्थित है इंतजार आपका नामक सोसल मीडिया अभियान किस राजी के पर्याटन बोर्ड द्वारा शुरू किया गया। किस बैंक के देश वर्गी करण के अंसार आए के अस्तर के आधार पर भारत किस स्रेणी में है। इनिवर्ष्टी इसको बोलते हैं। यह बैस्विक ठिंक टाइंक है और यह पोस्ट ग्रेजुएट सिच्छन संगठन। मतलब यह असनात कुत्तर की डिग्री भी आपको देता है और इसका मुख्याले कहा पर इस्तित है। जापान में। इसका करेक्ट है इसका मुख्याले जापान में इस्तित है। विश्व प्रशिद हागिया सोफिया संगराले निमिकित में से किस देश में इस्तित है। पांसो बतिस इस्वी में वाइन जेन्टाइन समराज के सासक थे जस्टियन, जस्टिनियन, जस्टिनियन के सासनकाल में इस्तांबुल में इस संग्राले का निर्वान कराया गया, तो इस्तांबुल कहा है, तुर्की में, B option, correct. ओवर्ट्राफ्ट सेविंग दा इंडियन सेवर, पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? यह जो पुस्तक है, यह हमारे RBI के पूर्व जो गवर्नर रहे हैं, उर्जित पटे उनके द्वारा लिखी गई है, D option इसका correct हो जाएगा, पुस्तक important है. निम्निक में से किस राज्य के द्वारा अगस्त 2022 तक ग्रामीट छेतर में घरेलू non-connection, सौफ हिस्दी करने का लक्षी रखा गया है, और यह जो लक्षी रखा गया है, यह वही राज्य है, हिमाचल प्रदेश, जिसने अभी उजला योजना के तह सिचुरेशन किया था, D यह आफसे इसका विलकुल करेक्ट हो जाएगा, निम्नामकस्थान जो हाली में खबरों में देखा गया, किस नदी के किनारे इस्तित है, सबसे पहले आप यह जान लीजिए, कि यह लद्दाक में इस्तित एक गाउं है, छोटा सा गाउं है, जासकर रेंज से यह घिरा थी, बहुत ही important प्रशन है, किस अंतराश्टी संगठर ने COVID-19 और परेटन सीर्शक से रिपोर्ट जारी की, तो COVID-19 और परेटन जो की बिल्कुल ठप हो चुका है, अंकटार ने यह रिपोर्ट जारी की, United Nation Conference on Trade and Development ने यह रिपोर्ट जारी की है, और इसमें बताया गया है कि 1.5% GDP में जो युगदान था, वो कम हो सकता है, किसका, परेटन छेतर का, 1.2 trillion dollar की कमी आ सकती है, और ऐसे ही अगर रोग लगी रही, आट में ने और इन्हाने कहा, तो 2.2 trillion dollar, बैसलिक GDP का 2.8% इसमें, मैं डाउन हो सकता है, गिर ही तो रहा है यह होती है, हाली में किस रिड किया गया, आल इंडिया, रेडियो की द्वारा, चीन में सोथ करताओं के द्वारा, एक स्वाइन फ्लू की तरह दिखने वाले, एक नए वाइरस, G4 की खोज की गई, इसके संबंद में असत्य कतन, तो G4 की खोज की गई थी, बाद में इसमें खेर कुछ नहीं मिला, यह व मूल रूप से चंगावलों में नहीं, यह मूल रूप से सूरों में पाया जाता है, तो C इसका सही उत्तर हो जाएगा, सौतंतंत्र की बाहरी परत में खुद की प्रत्कितियां तयार करता है, यह विल्कुल सही है, तो इसमें भी कुछ ऐसे ही लच्चन साज टाइप के पा लाख तीज हजार है, 1.30 लाख में यहां पर हाथ ही पाया जाते हैं बोर्त जॉन नमें, तो यहीं पर सब ज़्याता संख्या है, स्ट्राइप पहरी स्ट्रेक और इलुवीस इ प्रिंस क्या है? तो स्ट्राइप ऱ्तर्पए के इन अरुनार्त्र कर्देश में खुजी ग प्रिंस, ये दो प्रजादियां आती है, अगला जो प्रशन है, फ्रांस का नया प्रदान मंत्री किसे न्यूकत किया गया है, फ्रांस का जो प्रदान मंत्री है, अभी, ये ध्यान रखिएगा, जीन का इस्टेक्स है, कई बार ये प्रशन पुछा गया है, जीन का इस्टेक् क्या यह कोविड-19 की समय वो तवाही मांके नहीं रोप पाया थी। किस देश में लोगों ने human cycle बनाकर नया विस रिकार्ड अस्थाफित किया। मासकों में यह घटना घटी मतलब यह घटना घटी क्या ऐसा किया गया 15,000 से ज्यादा cyclist इसमें पाटिसिपेट किया है और human cycle बनाकर विस रिकार्ड इसमें कायम किया गया है रूस की राजदानी है मासकों तो रूस में यह किया गया है सिवालिक वनखेटर की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश की उत्तरी सेरिय में इक पत्टी पाई जाती है और ये ठोंधा विक लंबाच व्रड़ा 005 तो उत्तर प्रदेश इसमें उत्तर है और पेवोस किसका उपक्रे है ऐसे भी प्रश्मिक करेंट अफेर में डिसकस करते हैं विल्कुल करते हैं भारती अंतरिच अनुसंदान संगठन का मंगल यान जो मिसन है उसने फेबोस मंगल ग्रह का सबसे बड़ा जो चंद्रमा है या फ्राक्रति को उपकर रहे है उसके चित्र लिये है तो यह किसका है मंगल का उपकर रहे है विध्यान नखियेगा इसका विल्कुल करेक्ट है मंगल ग्रह का सबसे बड़ा चंद्रमा कौन है फेबोस ठीक है फेबोस की छबी मंगल ग्रह आर्बिटर मिसन द्वारा 42 किलोमेटर की दूरी से ली गई है इसके एक और इसका उपकर रहे है इसको कहते है इसके दूसरे उपकर रहे का नाम भी जान लीजे अगला जो प्रश्न है अगला जो प्रश्न है देश का प्रथम प्लाजमा बैंक कहा अस्थापित किया गया है अभी तक हमारे देश में प्लाजमा बाइंग नहीं था, इसकी जो अस्थापना की गई है, वो नई दिल्ली में की गई है, अभी हाली में की गई है, ठीक है, नइस्टिट्यूट अफ लीवर एंड बिलिवरी साइन्स जो है, आई एल बियस जो है, वहीं पर अस्थापित किय गया है, COVID-19 संक्रमल के बाद ठीक होने वाले मरीज 14 दिन के लिए अपना प्लाजमा दान कर सकती है, यह बहुस्ता इसमें की गई थी, जल जीवन मिसन के तहट के इन सरकार ने कब तक प्रतीक, ग्रामीर धर को पेजल जो है, उसके लिए नल करेक्शन देने का निर्णे लि गवा समनचन योजना औरीसा में लागू की गई है, इसका सही है, सर्बोच नियाले ने 2019 के दिसंबर में कहा था कि केन सरकार को जो गवा होते हैं किसी भी मामले में उटको समनचिल करना चाहिए, क्योंकि उनके जानबार की हानी का खत्रा रहता है, विए तो कभी भी उनको मारा जा सकता है, कुछ मुक्सान पहुचाया जा सकता है, जैसे कुछ भी लोग सूचना देते हैं ऐसे, या गवा ही देते हैं, सतय से हवा में मार करने वाली S-400 रच्छा साइन पढ़ाली किस देश के द्वारा मिक्सित की गई है, S-400 सतय से हवा में मार करती है, सबसे पहल अच्छा साइन पढ़ा ली कि आप मुर्ती अभी की है इसने इसके पहले S300 भी था इनका तो S300 को और अपग्रेड करके उन्नत करके S400 बनाया है भारती रेले ज्वारा अनात्कृत पैकेज़ ड्रिंकिंग वाटर विक्री की रोग्धाम है जो सही नहीं है उसके लिए यह फिर से पानी भर के आपको बेज़ देते हैं लुग ठीक breakfast विज्ञान क्या है accelerate विज्ञान यह है वैग्यानिक सोथ को बढ़ावा परदान करने के लिए एक प्रियोजना क्या है वैग्यानिक सोथ को बढ़ावा परदान करने के लिए यह एक प्रियोजना है जाना project to promote scientific research C option इसका correct हो जाएगा हमारा घर हमारा विद्याले कि वह अभी जो पढ़ाई चल रही है lockdown के दारान बादित हो गई है तो वह connectivity बनी रहे इसलिए एक उसिस की जा रहे है वह राज जहां देश का सरवादिक ग्रेफाइट बंडार इस्तित है तो ग्रेफाइट बंडार सबसे ज़ादा जो इस्तित है भारत में वो कहा है अरुनाचल प्रदेश में देश का जितना भी ग्रेफाइट है उसका 35% अरुनाचल प्रदेश में पाया जाता है नेश्ट कुछ चंग चमलियाल मेले का आयोजन किस राज में किया जाता है चमलियाल जो मेला है ये दलीर सिंग मनहास की समाधी पर लगता है बाबा चमलियाल के नाम से ये प्रसिद्ध है और ये लगता है जम्मु कस्मीर में जिनेवा में सयुंतराष्ट के भारत के राजदूत और अस्थाई प्रदिनीदी के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है ये जो न्यूक्ती की गई है ये इंद्रमणी पांडे की न्यूक्ती की गई है अना सुट्जर लाइन जिनेवा में जिनेवा जो है वो सुट्जर लाइन पर पढ़ता है वहाँ पर सयुंतराष्ट और अन्य अंतराष्टी संगत्नों के लिए इनको न्यूत किया गया है, अगला राजदूत 1990 बैच के ये IFS है, Foreign Services के हैं, ज्यान लखिएगा, अगला जो प्रशन है, एक जुलाई 2020 से प्रभावी हुए, नाफ्टा 2.0 में निम्ने में से कौन सा देश सामिल नहीं है, तो नाफ्टा 2.0 में कौन कौन से देश सामिल है, य तो यह उपर के तीनों है, साइप्रेस में नहीं है, इसका सही हो जाएगा, नया मक्त ब्यापार समझाता है, एक जुलाई 2020 से ये लागू हो गया है, 26 वर्स पुराना जो पहले समझाता था, नाफ्टा, उसकी जगह इस ने ले लिए है, तीन देश इसमें है, सही उत्राज करना इसका उदेश है, तो ए आपसन इसका करेक्टिफ हो जाएगा, नेश्ट कुछचन, CBFC, केंदरिये फिल्म प्रमारंद बोर्ड का CEO किसी न्यूट किया गया है, केंदरिये फिल्म प्रमारंद बोर्ड इसका जो न्यूट किया गया है, क्या CEO, IRSS, अधिकारी हैं इंडिय कि जाएगी, तो कि जाएगी क्या, ये कि जा चुकी है, कि गई यहाँ पर कर लेजिए, थोड़ा सा ये प्रशन अपडेट करने से रहाए गया, कि गई, तो ये कि गई थी सुरेश प्रभु के द्वारा, है ना, सुरेश प्रभु, पूर्केत्री मंत्री हैं और राजी सव इस समय कोई बंत्रा लें, इनके पास नहीं है, तो वही इसकी अधिक्स्ता इन्होंने की है, तो D option इसका correct हो जाएगा, अगला जो प्रशन है, खोलूँचू पनविजली परियोजना कहा पर इस्तित है, खोलूँचू पनविजली परियोजना नाम से आपको पता चल रहा ह अभी यहां पर खोलूँचू हाइड्रो एनर्जी लिमिटेड और भूटान सरकार की बीच में एक समझवता हस्ताचरित किया गया है, तो भूटान में ये इस्तित है, भूटान की राजदानी थिम्पू में ये जो समझवता रियायत समझवता था, इस समझवते पर हस्ता मेगावाट की होगी, B option इसका correct है, डाक्टर विधान चंदराय के बारे में दो इस्टेटमेंट यहां पर दिये हुए हैं, पहला है कि 1948 से 62 तक पस्चिमंगाल के दूसरे मुक्यमंत्री के रूट में इनोंने कारी किया, सही है, 1961 में भारत रत ने इनको प्रदान किया गया यह भी सही है, C option इसका correct हो जाएगा, पटना में इनका जन्म होँआ था, कहां पर? बिहार, कहां पटना है? बिहार में पटना है, बिहार की राजधानी है, और यह मुक्यमंत्री रहे, 1948 से, 1942 से 62 तक बास्तुकार माना जाता है इनको पच्चिमंगाल का महान बास्तुकार, यह इतनी बात हैं इनके बारे में ध्यान में कीगा, पर्यामन मंत्राले की हालिया रिपोर्ट की अमसार किस राज में बागों की आबादी सबसे ज़्यादा कहां पर है? सबसे ज़्यादा जो बाग पाय जाते हैं, उम्मद प्रदेश में 526, सेकेंड अस्थान पे करनाटक में 524, थर्ड अस्थान पे उत्राखंड में 442 बाग यह पाय जाते हैं, तो मद्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा हो जाएंगे, तीन अस्थान यह ध्यान लखेगा, रूस, भारत, चीन, समू, रिक जिसको बोलते हैं, रसिया, इंडिया, चाइना, जो ग्रूप है, इसक की परिकटना, 1998 में, ततकाली रूसी विदेश मंत्री थे, एवगेनी प्रिम को, एवगेनी प्रिम को यह फारेंड मिनिस्टर थे, कहां पे, रशिया के फारेंड मिनिस्टर थे, उन्हों ने की थी, तो ए आप्सन इसका उल्खुल करेक्ट हो जाएगा, विदी और नियाय म पहले को प्रदान किया जाता है, इसके अंतरकत, जिस छेते के साथ यह ऐसा होता है, तो संयुद अरब अमिरात के साथ ऐसा भारत ने किया है, यह आपसन इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बारा सरकार द्वारा पुनर्टित प्रदान मंत्री आवास यूजना ग्रामी 114 दिन कर दिया गया है, राष्टी जल्मार्ग अधियम 2016 के लागू होने के साथ देश में राष्टी जल्मार्गों की संख्या कितनी हो गई, भारत में अभी भी जल्मार्गों का उतना इस्तेमाल नहीं किया था, इतना रोड्स का किया जाता है, लेकिन भारत में जल्मार् यह दूसरा था तो सबसे पहले वाला देहां रखिए लगार संख्या एक अलावा से हल दिया अगला प्रशन है कोविड लागडाउन के दौरान भारत वरा आकर्सित विदेशी निवेश का कोस क्या है कोविड लागडाउन अभी चली रहा है खैर अभी यह प्रशन अभी तक में कितनी बार वर्चुली आयोजित की जा चुकी है मैं आपको बताना चाहता हूँ 15 सितंबर से अभी एक सत्र सुरू करने जा रही है संभी तुराष्ट महासावार वो वर्चुली आयोजित होगा अभी तक एक बार भी आयोजित नहीं हुई है 15 सितंबर के बाद में यह जाएगा कि एक बार आयोजित की गई है अगर ऐसा ही रहा तो स्रमिक समस्या निवारण है तो स्रम यूँ रोजगार मंत्राले द्वारा नौ विक्सित पोर्टल का नाम क्या है इस पोर्टल का नाम है संतुष्ट सी आप से इसका करेक्ट है संतुष्ट पोर्टल है और यह स्रमों रुजगार मंत्राली के द्राज़ारी किया गया है और सेवाओं की, सार्दिक सेवाओं की डिलिवरी पारदर्जिता, कारेकी और सलमिक समस्दा करनिवार किया जाएगा समुत्री निगरानी के लिए निमिकित में से कौन सा विमान ओपियोग किया जाता है तो समुत्री निग्रानी के लिए P8I विवान है, P8I विवान का प्रिवोग किया जाता है, B option इसका correct है, और अगला प्रशन अब लेते हैं, वह भारतियी प्रद्यों की संस्थान जिसके द्वारा इसके द्वारा जो प्रटेवल अस्थाल विकसित किया गया, वह मद्रास IIT मद्रास के द्वारा किया गया है and यह जो प्रटेवल अस्थाल है वाईनार चिले में लांच किया जा रहा है और रोगियों के इलाज के लिए इसको तैनात किया जाएगा जो COVID-19 से प्रभावित है और Medical Zone, Isolation Room, Doctor Room और Twin Bed ICU जैसे चार जोन इसमें बनाये गए हैं लेकिन यह जो है वो पोर्टेवल है एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर ले जाया जा सकता है जब डेली जर्टी पे इसको कर रहा था तो इसमें IIT कांट फूर गलाक्टिक हो गया था तो मैं फिर से आपको याद दिला दू कि IIT मद्रास सही सका उत्तर है अगला जो प्रशन है किस भारती राज्य में मास्क पहनने के लिए लोगों ने आगरे करने के लिए लोगों से आ कि भाई बिन मास की क्लोज आ रहा है और वैसे भी हमारी है responsibility अगर हमको बचना है किसी को बचा रहा है तो यह जरूरी है आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप बीयों का एक्जाम दे रहे हैं अभी और और यूपी PCS का 2020 का एक्जाम दे रहे हैं तो हमारे लिए यह सौब इसके लिए अगर आप जानकारी चाहते हैं तो 6307281212 पर आप वाटसेप पर के जानकारी ले सकते हैं तो यह हो गया अगला जो प्रश्न है यह जानकारी थी संहित राष्ट की आर्तिकउर सामाजीक परसद का पहला अद्ध्च कौन सा धेश था संहित राष्ट की जो आर्तिकए परस्थे तो पहला अद्ध्च था वो भारत था कहां पर अंतराष्टिय उर्जा एजन्सी है? पेडिस में यह स्तित है. अंतराष्टिय उर्जा एजन्सी इसके अस्थापना जो की गई थी, वो कब की गई थी? यह 1974 में की गई थी. B option इसका correct है, 1974 में इसकी अस्थापना की गई थी, और अंतराश्टी जो उर्जा एजनसी है, ये उर्जा के अस्थाई और नभीकरणिये रूपों के लिए सलाप्रदान करती है, यही इसका कारिय है, अगला जो प्रशन है, WHO के दच्छिल पूर्व एसिया चेतर से पहले दो देश कौन से हैं, जिन्होंने मिजल्स और रुवेला वायरस दोनों को सफलता पूर्वत समाप्त कर दिया है, तो मिजल्स और रुवेला को समाप्त करने वाले दो देश, दच्छिल पूर्व एसिया चेतर की ये देश हैं, प्रश्ट पे अध्यान दीजिए, सिरिलंका और माल्दियू, ये मिजल्स और हुवेला वायरस से निजाद पा चुके हैं, सफलता पूर्वर, इसको समाप्थ कर चुके हैं। अगला जो प्रश्ट है, हाली में किस देश ने विशुस्वास संगठन के साथ समाप्थ करने की अधिकारिक सुचना अमरिकी का अंग्रेश में जारी की गई है, कि वो इससे संबंद नहीं रखेगा, सही उतराज अमरिका है, सी अप्सन इसका करेक्ट हो जाएगा। SDG, Sustainable Development Goal, सुचकांक जरी किया गया 2020 में, तो भारत को कौन सा अस्थान इसमें प्राप्थ हुआ है, भारत को इसमें जो अस्थान प्राप्थ हुआ है, HDG, Goals, सुचकांक में जो भारत का अस्थान है, वो है 117 अस्थान प्राप्थ हुआ है, अगर इसका स्कोर आप से 129 ये इसका स्कोर रहा है, 117 अस्थान रहा है, 117 इसका अस्थान रहा है, विज्ञान प्रद्यों की विभाग के अधीन स्वायत नैनो विज्ञान और प्रद्यों की संस्थान कहां पर अस्थाइद है, ये स्वायत संस्थान है, विज्ञान प्रद्यों की विभाग के जारी जून 2020 के महीने में भारत में विरुजगारी दर कितनी दर्ज की गई है तो भारत में जो विरुजगारी दर है वो 10.9% दर्ज की गई है अप्रेल के महीने में बिरुजगारी दर पहले उच थी बाद में ये पची टेज्ट था पांच दो परसंट थी और पादा नहीं क्या एक मैजिकल कुछ किया गया और यह घटका 10.9% होगी अब कैसे हुई पता नहीं कुल्बला के आख़ों में तो हुई गई और अंतिम प्रश्ण है इस पूरी महीने के करेंड अफेर का समाज के प्रति डाक्टरों के समर्पड और प्रतिवध्यता के लिए किर्टग्यता और आभार व्यक्त करने है तो भारत में प्रति एक वर्स राष्टिय चिकितसक दिवस मनाया जाता है तो चिकितसक दिवस जो मनाया जाता है वो इस साल के लिए काफी अहम्री है 2020 में जो यह कोरोना का कहर आया COVID-19 के कारण डाक्टर नर्स और अन्य जो इस्टाप्स होते है उनकी वैलू का अंदाजा हमें हो पाया है कितने हो मात्पों है इसी सम्मान में प्रतेक वर्स एक जुलाई को डाक्टरों के लिए राष्टिय चिकितसक दिवस मनाया जाता है और बहुत-बहुत धन्य बात ऐसे लोगों को जो अप सब्सक्राइब कर लिए चैनल को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए ठीक है इतने लोगों तक पहुचा दीजिए जिनको इसकी जरूरत है complete और बहुत ही अच्छा ये collection है इतना तुम्हें कही सकता हूँ Thank you, thank you very much, all the best